हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ HDFC क्रेट काड के बिल पेमेंट का तरीका, जिससे पेमेंट करने के बाद आपका बिल तुरंथी क्रेट काड में रिफलेक्ट होने लगएगा अगर आपके पास HDFC का क्रेट काड है, तो आपको पता होगा कि इसके बिल पे करने के दो तरीके बिल पेमेंट तो क्या रिशकते हैं, जिनके पास HDFC का सेविंग अकांट नहीं है, वो फॉलो करते हैं इस case में हम क्या करते हैं कि हम जाते हैं हमने credit card के interface पे और वहाँ से हम choose करते हैं credit card के payment का option जो कि हमें redirect कर देता है build desk के website पे और हम फिर वहाँ से payment करते हैं तो देखे दोस्तो होता है क्या है कि उस method में वो जो payment होता है उसमें कम से कम तीन से चार दिन update होने में लग जाता है तो आज मैं आपको एक ऐसा solution बताऊंगा जिसमें आपके पास HDFC का saving account नहीं है ठीक है फिर भी आप क्या कर सकते हैं कि अपने किसी भी net banking से किसी भी saving account के net banking से आप अपने credit card का bill IMPS के जरीए pay कर सकते हैं अब आपको पता होगा कि IMPS में payment जब होता है तो इमीडियेटली आपके account में transfer हो जाता है इमीडियेटली transfer हो जागा तो आपके credit card में भी इमीडियेटली reflect हो जाएगा तो तुरंथी आपका update हो जाएगा ऊपको बता देता हूँ यह तरीका कीसे के आता है इसके बार अपको idea तो होगा लेकिन आपको पता नहीं होगी कैसे करते हैं तो मैं आपको यहां एक demo दिखा देता हूँ कि आकर करते कैसे हैं इसको बबढ़ के अपको किसी भी empire banking होना चाहिए इसके लिए तो मैं अपने case में मेरे पास IOB का net banking है तो मैं आपको IOB का net banking में जाकर उसका तरीका बता देता हूं तो आप वहां से देख लीजिए एक बार पिर आपको पता लग जाए कि आपके bank में भी similarly वैसी करना होगा ज्यादे कुछ काम नहीं है थोड़ा से बिल्कुल थोड़ा से काम है IOB वालों के लिए मैं दिखा देता हूं क्योंकि मेरे पास IOB का net banking है तो इस case में आपको दिखा देता हूं कि आपको करना है other bank account ठीक है वहां से आगर आपका पास कुछ किसी और bank का net banking है तो वहां पर भी प्रोसेजर बिल्कुल सिंगलर होगा तो फिलाल आप इसके IOB का देख लिए ठीक है तो name of beneficiary में आपको पता है आपको क्या डालना है तो अपने if necessary में आप अपना name डाल दिजेगा अपने आपने account पर जो नियम आपका छापा आओए भlor ढाल दिजेगा का कार्ड नबर डाल देना है ठीक है उसके बाद आपको कार्ड नबर फिर से रिपीट कर देना है यहां पर और यह जो IFSC code है यह HDFC का जो IFSC code होता है credit card की case में तो मैंने यहां पर HDFC का जो IFSC code है वो दिखा रखा है कि यह HDFC 4x0128 ठीक है तो आपको क्या करना है बस अपने credit card का यहां पर number डालना है उसको repeat करना है और IFSC code डालना है और continue कर देना है ठीक है तो यह pay तो तुरंत ही add हो लेकिन payment करने में यह आप payment जो initial payment होता है उसमें यह 3-4 गंटे का वक्त लेते हैं उसके बाद ही आप initial payment कर पाएंगे ठीक है तो जो चार गंटे हो आप उसी पहली बार में ही चार गंटे लगेंगे उसके बात से है क्या है कि आप जब भी payment करोगे इंस्टेंटली अपडेट पाएगा बिल्कुल जैसी आप यहां पर payment करोगे वहां वैसी तुरंत आपको message भी आ जाएगा कि आपको HDFC में हमने receive कर लिया payment और वह आपको तुरंत ही आपके credit card पर update भी हो जाएगा वह आप उसके credit card के interface पर जाकर चेक कर सकते हैं तो यह था प तो यहां पर मैंने बिल्कुल detail में अच्छे समझा रखा इसको कैसे करना है तो आप यहां से भी reference ले सकते हैं आज के लिए इतना ही thank you very much